Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. Hope you are all doing well. तो देखो, आज हम हिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं। ये क्वेश्चंस आपके प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं, सो नो डाउट आपके आने वाले एग्जाम्स में भी यह बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाले हैं। तो देखो, आपको सिंपली क्या करना है, आपको खुद को चेक करना है कि आपके इन क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस सही होंगे व कितने गलत होंगे। बाकी वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक जरूर करें। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हो तो ज़रूर से हमारे चैनल LETSPREPARE को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 91 से हम स्टार्ट कर रहे हैं। The first open university in India was established at, तो भारत का प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थापित किया गया था? तो देखो, भारत का प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय जो है तो हैदराबाद में स्थापित किया गया था। ऑप्शन यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। अब देखो, यहाँ से कुछ क्वेश्चंस निकल कर आते हैं प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय से। तो देखो, पहला क्वेश्चन तो यहाँ से बनेगा कि इसकी स्थापना कब की गई थी। तो आपको याद रखना है अगस्त 1982 में, 1982 में जो है तो प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय स्थापित किया गया था। कहाँ पर किया गया था? हैदराबाद में। अच्छा, किन्होंने इसकी स्थापना की थी? तो आपको नोट रखना है, राम रेड्डी के द्वारा इनकी स्थापना की गई थी, राम रेड्डी के द्वारा। ओके, अच्छा, ये भी पूछ लिया जाता है कि यह प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय जो है तो किसके नाम पर स्थापित किया गया था? तो देखो, यह डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के नाम पर जो है तो स्थापित किया गया था। डॉक्टर बी आर अंबेडकर के नाम पर इसको स्थापित किया गया था। इस वाले पॉइंट को भी आपको नोट रखना है। तो देखो, सारे के सारे पॉइंट्स हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिए। अगले क्वेश्चन की बात करें, 92 क्वेश्चन है, हु वर दस्यु। दस्यु कौन थे? तो देखो, दस्यु कौन थे? तो ये ओरिजिनल इनहेबिटेंट्स ऑफ इंडिया यानी कि भारत के मूल निवासी थे। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट होगा। 93 क्वेश्चन की बात करें, वेयर वाज बुद्धा बॉर्न। तो देखो, बुद्ध का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो देखो, बुद्ध का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो इनका जन्म पाँच ईसा पूर्व में जो है तो कपिलवस्तु, कपिलवस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। कहाँ पर? लुम्बिनी, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अच्छा, लुम्बिनी कहाँ पर पड़ता है? तो देखो, यह नेपाल में पड़ता है। ओके, इस वाले पॉइंट को आपको नोट रखना है। देखो, महात्मा बुद्ध से एक दो क्वेश्चन बनते हैं, उनको यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। देखो, यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ पर दिया था? देखो, आपको क्वेश्चन को बिल्कुल ध्यान से सुनना है। यहाँ पर पूछा गया है प्रथम उपदेश कहाँ पर दिया था, तो आपको नोट रखना है सारनाथ में उन्होंने अपना प्रथम उपदेश दिया था।
बट कई बार एग्जामिनर जो है तो कंफ्यूज करने के लिए पूछ लेता है कि महात्मा बुद्ध ने अपने सर्वाधिक उपदेश कहाँ पर दिए थे? तो देखो, सर्वाधिक उपदेश दिए थे उन्होंने श्रावस्ती में। कहाँ पर? श्रावस्ती में दिए थे। तो देखो, इस वाले पॉइंट को भी आपको नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, हमारा 94 क्वेश्चन है, where was Nalanda university situated? Nalanda विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? तो देखो, आप क्वेश्चन का लेवल यहाँ पर देख सकते हो कि किस तरह के ऑप्शंस आपके पास यहाँ पर रखे जाते हैं। सो देखो, इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी नियर पटना, यानी कि पटना के समीप जो है तो नालंदा विश्वविद्यालय है। ओके, ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा। 95 क्वेश्चन की बात करें, what was दीन इलाही? तो दीन इलाही क्या था? तो देखो, दीन इलाही का आपको पता होगा, यह अकबर के द्वारा चलाया गया एक ऑप्शन यहाँ पर डी करेक्ट होगा, एक धार्मिक पथ था। ओके, धार्मिक पथ, ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट होगा। 95 का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। देखो, दीन इलाही धर्म की स्थापना अकबर ने की थी, बट एग्जामिनर कई बार ये भी पूछ लेता है कि कब जो है तो अकबर ने दीन इलाही धर्म की स्थापना की थी। तो पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में जो है तो इन्होंने दीन इलाही धर्म जो है तो चलाया था। तो यहाँ पर इस पॉइंट को आपको नोट रखना है। अच्छा, एक और क्वेश्चन बनता है दीन इलाही धर्म से कि प्रथम दीन इलाही धर्म स्वीकार करने वाला प्रथम व अंतिम हिंदू कौन था? तो प्रथम व अंतिम हिंदू था बीरबल। बीरबल आपको बिल्कुल नोट रखना है। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करें, हमारा 96 क्वेश्चन है, what is meant by Sardeshmukhi? Sardeshmukhi से आपका क्या तात्पर्य है? तो देखो, सरदे सरदेशमुखी जो है तो एक टैक्स था, यानी कि एक कर था। ऑप्शन यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। तो देखो, मैं आपको बता दूं, ये जो सरदेशमुखी कर था ये कौन लेता था, किसके द्वारा लिया जाता था? तो शिवाजी के द्वारा जो है तो सरदेशमुखी कर लिया जाता था। ओके, एक तो यहाँ पर हमने देख लिया सरदेशमुखी कर। शिवाजी एक और कर भी लेते थे, वो था चौथ कर। चौथ कर। तो इन दोनों को आपको नोट रखना है, चौथ कर और सरदेशमुखी किसके द्वारा लिए जाते थे? शिवाजी के द्वारा। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करें, Who wrote Ratnavali? तो रत्नावली किसने लिखी थी? तो देखो, रत्नावली किसने लिखी थी? ये लिखी थी हर्ष ने। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। हर्ष ने जो है तो रत्नावली लिखी है। देखो, हर्ष ने जो है तो बहुत सारी जो है तो नाटकों की रचना की थी, उनमें से एक रत्नावली है। फिर और बात कर लें, प्रियदर्शिका भी इन्होंने ही रची थी, प्रियदर्शिका। उसके बाद उसके बाद नागानंद, नागानंद। देखो, ये तीन संस्कृत नाटक आपको नोट रखने हैं, रत्नावली, प्रियदर्शिका और नागानंद। इन तीन संस्कृत नाटकों की रचना करी थी हर्ष ने। ओके, बाकी हर्ष चरित, हर्षचरित और कादम्बरी भी जो है तो हर्ष ने ही रची थी। ओके, हर्षचरित और कादम्बरी, इस वाले पॉइंट को भी आपको नोट रखना है। 98 क्वेश्चन की बात करें, Somnath temple was sacked by Mahmud of Ghazni in the year. तो महमूद गजनी द्वारा किस वर्ष सोमनाथ मंदिर को लूटा गया था? देखो सोमनाथ मंदिर कहाँ पर है, तो यह गुजरात में पड़ता है। ओके, तो देखो किस वर्ष सोमनाथ मंदिर को लूटा गया था महमूद गजनवी के द्वारा, तो इन्होंने लूटा था 1025 एडी में। ऑप्शन यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर सोमनाथ की बात करी गई है। अब अगर बात करें महमूद गजनी की, तो इन्होंने हिमाचल प्रदेश में भी जो है तो आक्रमण किया था और किस मंदिर को नष्ट किया था, तो देखो इन्होंने जो है तो महमूद गजनी ने कांगड़ा पर आक्रमण कब किया था, 1009 ईस्वी में। और इन्होंने जो है तो ब्रजेश्वरी देवी मंदिर, ब्रजेश्वरी, ब्रजेश्वरी देवी का मंदिर जो है तो इसको नष्ट कर दिया था, ब्रजेश्वरी देवी के मंदिर को। ओके, बाकी एक और क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि जब 1009 ईस्वी में महमूद गजनी ने कांगड़ा पर आक्रमण किया तो उस समय कांगड़ा का राजा कौन था? तो देखो उस समय कांगड़ा यानी कि नगरकोट का राजा था जयचंद। कौन था? जयचंद, आपको नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, Raja Ram Mohan Roy was not associated with, Raja Ram Mohan Roy किससे संलग्नित नहीं थे? तो देखो 99 का ऑप्शन यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। संस्कृत शिक्षा, देखो यह विधवा पुनर्विवाह के समर्थक थे, सती प्रथा उन्मूलन के समर्थक थे, फिर अंग्रेजी शिक्षा को यह बढ़ावा देते थे, बाकी संस्कृत शिक्षा को समर्थन इनका नहीं था। ऑप्शन यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। ओके, ऑप्शन सी। देखो राजा राम मोहन राय की अगर बात करें तो इन्होंने एक, एक पुस्तक है इनकी जो बहुत ज़्यादा फेमस है, 1809 ईस्वी में जो है तो इन्होंने उस पुस्तक को जो है तो लिखा था। वो उस पुस्तक का नाम क्या है? तो उस पुस्तक का नाम है तोहफत उल मोहदीन। तोहफत उल मोहदीन जो है तो इनकी एक पुस्तक है, यानी कि इस पुस्तक को जो है तो एकेश्वरवादियों को उपहार भी कहा जाता है। तो 1809 में जो है तो यह पब्लिश हुई थी फारसी भाषा में। बाकी ब्रह्म सभा की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन राय ने। और कब की थी? तो 20 अगस्त 1828 आपको नोट रखना है। 1828 में जो है तो ब्रह्म सभा की स्थापना करी गई थी। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करें, When was the Shimla conference held? Shimla conference कब हुई थी? तो देखो शिमला कॉन्फ्रेंस हुई थी 1945 में। ऑप्शन यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करें, the Indus valley seals were most probably, Sindhu घाटी की मोहरें अधिकांश संभवित रूप से जो है तो क्या होती थी? तो 101 क्वेश्चन का ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा। ऑप्शन ए संपत्ति स्वामित्व को यह दर्शाती थी। देखो इस क्वेश्चन को आपको पहले बिल्कुल डीपली पढ़ना है, इसके सारे के सारे ऑप्शन को आप पढ़ो, फिर अपने से बताओ कि इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। ओके, ऑप्शन यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा according to official answer key। देखो, सिंधु घाटी सभ्यता की अगर बात कर ली जाए, देखो सिंधु घाटी सभ्यता की स्थापना किसने करी थी? तो 1921 में दयाराम साहनी ने इसकी स्थापना की थी। 1922 में मोहनजोदड़ो की स्थापना की गई थी राखलदास बनर्जी के द्वारा। सिंधु घाटी सभ्यता जो है तो 13 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैली हुई है और इसकी एक विशेषता है, यह एक नगरीय सभ्यता थी। कैसी थी? नगरीय सभ्यता। तो इन पॉइंट्स को आपको नोट रखना है। अगला क्वेश्चन है, Brahman are books that deal with. तो ब्राह्मण वे किताबें हैं जो सरोकार रखती हैं। तो कैसी पुस्तकें हैं यह? तो देखो यह बलिदान के विज्ञान से जो है तो सरोकार रखती हैं। ऑप्शन यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा, science of sacrifice, option B correct हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, बाकी गाइज मैं आपको बता दूं, ये जो मैं आपको आंसर्स यहाँ पर बता रहा हूँ ये ऑफिशियल आंसर की से ही मैच करके बता रहा हूँ। 103 क्वेश्चन है हमारा, बिंबिसार बिलोंग टू द. तो बिंबिसार संबंधित है, तो देखो यह किस वंश से संबंधित है? तो यह हर एक वंश से संबंधित है। ऑप्शन यहाँ पर ए करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, the Buddha can best be described as. तो बुद्ध को श्रेष्ठ रूप से दर्शाया जा सकता है। तो देखो बुद्ध को श्रेष्ठ रूप से जो है तो दर्शाया जा सकता है एग्नोस्टिक यानी कि अज्ञेयवादी। ऑप्शन यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 105 है, who among the following were the first to invade and rule over north western India. तो निम्न में से किसने प्रथम आक्रमण करके भारत के उत्तर पश्चिम भाग, भारत के उत्तर पश्चिम भाग पर अपना शासन स्थापित किया था? तो देखो पहले आपको इन सारे के सारे पॉइंट्स को बिल्कुल अच्छे से पढ़ना है। तो देखो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन, ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, बैक्टेरियन यूनानी। अच्छा ये बैक्टेरियन यूनानी कौन था जिसने भारत पर आक्रमण करके भारत के उत्तर पश्चिमी भाग पर जो है तो अपना शासन स्थापित किया था? तो देखो इसका नाम क्या है, तो इसका नाम हो जाएगा सिकंदर, अलेक्जेंडर। सिकंदर ने जो है तो सिकंदर को जो है तो यूनानी, सिकंदर जो है तो एक यूनानी शासक था। तो इस पॉइंट को आपको नोट रखना है। 326, 326 में जो है तो इसने भारत अभियान चलाया था। फिर जब इसने भारत अभियान चलाया तो इसने भारत के उत्तर पश्चिमी भाग यानी कि आप कह सकते हो जो भारत का भाग था उस समय तक्षशिला, पंजाब, सिंध, यहाँ सभी पर जो है तो इसने जो है तो अपना शासन स्थापित कर लिया था। तो यहाँ पर इस पॉइंट को आपको नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, who regarded God as the supreme beauty, किसने भगवान को सर्वोच्च सुंदरता के रूप में दर्शाया है? तो देखो किसने दर्शाया है, ये दर्शाया है सूफीज ने। ऑप्शन यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, who why did Muhammad bin Tughlaq fail, Muhammad bin Tughlaq क्यों विफल रहा था? तो देखो इस क्वेश्चन का आंसर देने से पहले आपको बिल्कुल इन सारे के सारे पॉइंट्स को अपने से पढ़ना है, ओके। तो देखो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए, वह व्यवहारिक राजा नहीं था, he was not a practical statesman. Option यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, Which of the following musical instrument was brought by the Turks in India? तो निम्न में से कौन सा वाद्य यंत्र तुर्क द्वारा भारत में लाया गया था? तो कौन सा लाया गया था? सारंगी। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, Which was the principal spice growing region in India? Bharat का मुख्य मसाला उत्पादन वाला प्रदेश कौन सा है? तो देखो भारत का मुख्य मसाला उत्पादन वाला प्रदेश है मालाबार। ऑप्शन यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा, मालाबार। अगले क्वेश्चन की बात करें, In the Mughal period zamindari was not, तो मुगल काल के दौरान जमींदारी डैश नहीं थी। तो देखो जमींदारी क्या नहीं थी, भूमि का स्वामित्व नहीं थी उस समय। ऑप्शन यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा, 110 का ऑप्शन सी करेक्ट। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 111 है, Ivory painting was a speciality of, तो हाथी दांत चित्रकारी एक विशिष्टता है। तो देखो यह एक विशिष्टता है अलवार स्कूल की, यानी कि अलवार शैली की। ऑप्शन यहाँ पर बी करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, The real name of Swami Dayanand Saraswati was, तो स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? तो देखो स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम था मूल शंकर। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 113 है, Where was the Theosophical Society founded? Theosophical Society कहाँ पर स्थापित की गई थी? तो देखो यह न्यूयॉर्क में स्थापित की गई थी और ऑप्शन यहाँ पर अब बी करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, When did the first Indian National Congress meet in Bombay? तो कब बॉम्बे में प्रथम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बैठक हुई थी? तो देखो पहली बार कब हुई थी? तो ये हुई थी 1885 में। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। देखो हमारा लास्ट क्वेश्चन है आज का, Abhinav Bharat Society was formed by, Abhinav Bharat Samaj की स्थापना की गई थी। देखो ये जो अभिनव भारत है इसका पहले नाम था मित्र मेला। क्या नाम था? मित्र मेला। ओके, मित्र मेला, इस वाले पॉइंट को आपको नोट रखना है। अब यहाँ पर पूछा गया है अभिनव भारत समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो देखो 115 का ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, सावरकर बंधुओं के द्वारा जो है तो अभिनव भारत की जो है तो स्थापना की गई थी। आप कह सकते हो V D Savarkar, V D Savarkar के द्वारा। ओके, वी डी सावरकर ने जो है तो 1904 में जो है तो इसको स्थापित किया था। कहाँ पर? नासिक में। नासिक कहाँ पर पड़ता है? तो नासिक पड़ता है महाराष्ट्र में। ओके, तो देखो ये थे कुछ क्वेश्चंस। आई होप वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो जरूर से इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अब अगली वीडियो में। Till then take care.